हेलो दोस्तों, विनर एजुकेशन में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आप सबको पता ही होगा कि इस बीते 15 अगस्त को सेलिब्रेट किया अपने देश का चौहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस। इस अवसर पर हमारे प्रधानमंत्री Narendra Modi जी ने लाल किले से देशवासियों को संबोधित करते हुए एक mission लॉन्च किया जिसका नाम है नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन। इस mission के तहत एक card भी जारी करने की बात कही गई, एक card जारी करने की बात कही गई। तो उस card के बारे में जानते हैं, उस card का क्या नाम है? तो उस card का नाम है PM modi helth ID card 2021। PM modi health ID card 2021 की घोषणा की, इसके बारे में तो आइए जानते हैं इसके बारे में। सबसे पहला क्वेश्चन जो हमारे माइंड में आता है कि पीएम हेल्थ आईडी कार्ड की घोषणा कब की गई, तो वह की गई हमारे चौहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर, जब प्रधानमंत्री Narendra Modi देशवासियों को संबोधित कर रहे थे, तब उन्होंने नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन के बारे में लोगों को अवगत कराया। जो सबसे पहला क्वेश्चन हमारे माइंड में आता है वह आता है कि PM modi health ID card की जो है अनाउंसमेंट कब की गई, तो PM modi health ID card की अनाउंसमेंट जो है की गई हमारे 74 स्वतंत्रता दिवस, मतलब चौहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर हमारे पीएम कौन हैं, Narendra Modi जी ने जब लाल किले से देशवासियों को संबोधित किया तो उस समय उन्होंने इस योजना के बारे में जानकारी दी जिसका नाम है नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन। तो इस mission के तहत एक card दिया जाएगा जिसका नाम है PM modi health ID card 2021। तो दोस्तों आइए देखते हैं कि यह किस प्रकार कार्य करेगा। जो PM modi health ID card है, इसके तहत जो है प्रत्येक पेशेंट को एक आईडी कार्ड दिया जाएगा, एक card दिया जाएगा जिस पे एक आईडी दर्ज होगी, जिस पे, जिस आईडी पे जो है उसका सारा डाटा सेव होगा, यानी उस पेशेंट का सारा डाटा होगा, उसकी सारी रिपोर्ट होगी, उसे कौन सी दवाई दी गई और वह किस किस हॉस्पिटल में एडमिट रहा, यह सब कुछ जानकारियाँ जो है उसमें स्टोर होंगी। वह यहाँ तक कि जो है उसके रक्त की जानकारी, मतलब ब्लड ग्रुप वगैरह, यह सब भी स्टोर होगा उस आईडी कार्ड में। और वह आईडी कार्ड एक सर्वर से कनेक्ट होगा, यानी जो आईडी जारी की जाएगी एक सर्वर से कनेक्ट होगी और उसी से हमारे जितने हॉस्पिटल हैं और जितने भी क्लिनिक हॉस्पिटल हैं या कि doctor हैं, ये सारे doctor जो है उस सर्वर से जुड़े होंगे। तो बेसिकली जो है इसमें डाटा कैसे अपडेट होगा, तो इसमें डाटा जो अपडेट होगा वह होगा कि जो नागरिक है यानी जो पेशेंट है उसको एक यूनिक आईडी दी जाएगी और पासवर्ड दिया जाएगा, जिसके माध्यम से वह doctor को बता के doctor उसकी आईडी पे लॉगिन कर लेगा और उसके जो है डाटा को अपडेट करेगा, जैसे कि उसे कौन सी दवाएँ दी गई या कि उसे किस लिए डिस्चार्ज किया जा रहा है, वह ठीक है कि नहीं, उसे कौन कौन से रोग थे, यह सब डाटा जो है वो doctor जो है सिस्टम पे लॉगिन करके उसके आईडी कार्ड पे अपडेट करेगा।
तो ये था PM modi helth ID card, जो कि बहुत अच्छा जो है रिस्पांस मिलने वाला है इसका, क्योंकि इसके जो है इसकी व्यवस्था हो जाने से हमारा जो फिजिकली डाटा ले जाना पड़ता है, बहुत सारी फाइलें ले जानी पड़ती हैं, उससे जो है पेशेंट को छुटकारा मिल जाएगा। बस एक आईडी ले जाना होगा काफ़ी। तो इस जो mission है, यह mission जो है, यह इसके लिए जो है हमारी गवर्नमेंट ने 500 करोड़ जो है एलोकेट किए हैं। 500 करोड़ का जो है बजट निर्धारित किया गया है। और मैं आपको यह बताता चलूँ कि यह सब सर्व पहला सर्वप्रथम जो है, यह mission सर्वप्रथम हमारे केंद्र शासित सभी प्रदेशों में लागू किया गया है। यानी जितने भी केंद्र शासित प्रदेश हैं, सबसे पहले वहाँ यह लागू किया जाएगा नेशनल हेल्थ आईडी कार्ड। तो दोस्तों इस आईडी कार्ड को लेकर कुछ गोपनीयता की आशंकाएँ भी हैं, जैसे कि इस बताया कि इस कार्ड में आपकी पूरी जो है डिटेल सेव होगी एक पेशेंट के तौर पे। तो इसके, इसका एक्सेस जो है वह आपके डॉक्टर केवल कर पाएंगे, या कि आपको इसका जो है एक आईडी पता होगा बस। तो बिना आपके आईडी शेयर के लिए ये इसमें जो है कोई भी बदलाव कोई भी नहीं कर सकता। यहाँ तक कि ये सरकार ने जो है इस mission को लॉन्च किया है, वह भी बिना आईडी के लॉगिन नहीं कर सकेंगे आपकी जो है इस नेशनल आईडी कार्ड के डाटा में। तो इस कार्ड को लेकर, इसकी गोपनीयता को लेकर कुछ आशंकाएं लोगों की हैं, जिन्हें हम जो है बताते चलें कि यह कार्ड कितना सेफ़ है। तो दोस्तों, यह कार्ड जो है जिसका एक्सेस केवल और केवल आपके पास और आपके डॉक्टर के पास होगा, यानी कि जो आईडी और पासवर्ड होगा वह जो है आपके पास होगा। जैसे ही आप किसी डॉक्टर के पास जाते हैं, जैसे कि आप डॉक्टर के पास दोबारा जो है जाते हैं, डॉक्टर के पास आप दोबारा गए दवा के लिए, तो आप जो है उस पासवर्ड को जब डॉक्टर को देंगे तभी वह जो है आपके डेटा को जो है एक्सेस कर पाएगा, दोबारा से एक्सेस कर पाएगा। हालांकि आप पूरी तरह से वे चाहते हैं हेल्थ कार्ड को ले जाना या कि नहीं ले जाना, इसमें किसी प्रकार की बाध्यता नहीं होगी। तो दोस्तों, यह कार्ड पूरी तरह से सेफ़ है इसमें, क्योंकि ये ओ टी पी और पासवर्ड, लॉगिन आईडी ये सब की व्यवस्था की गई है, जिससे यह कार्ड अत्यंत सिक्योर हो जाता है। तो दोस्तों, जो इस PM modi helth ID card का उद्देश्य है वह क्या है? तो वह है कि सभी नागरिकों को मेडिकल डाटा जो है, सभी नागरिक जितने भी नागरिक हैं या कि जितने भी पेशेंट हैं, उनका डाटा जो है डिजिटल स्टोर किया जाए, डिजिटली स्टोर किया जाए। इस योजना के माध्यम से अब लोगों को अपना इलाज करवाने के लिए भौतिक रिपोर्ट यानी कि फिजिकली कोई भी डॉक्यूमेंट ले जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उन्हें केवल डिजिटल आईडी ले जाने की ज़रूरत पड़ेगी, यानी कि ये कार्ड ले जाने की ज़रूरत पड़ेगी, या फिर इस कार्ड पे जो आईडी दी रहेगी, फोर्टीन डिजिट की शायद इस पे जो है एक आईडी दर्ज होगी, तो उस नंबर को ले जाना जो है इम्पोर्टेंट होगा।
तो इसके माध्यम से जब ये सब हो जाएगा तो इससे जो है ज़ाहिर सी बात है कि समय की भी बचत होगी और किसी प्रकार का डाटा भी नहीं खोएगा, क्योंकि जो डाटा होगा हमारा वह सेव होगा एक जो है सर्वर पे जाके, उस सर्वर से सारे doctors और सारे हॉस्पिटल जो है कनेक्टेड होंगे। D H M national digital health mission के माध्यम से जो ध्यान देने योग्य बातें हैं, तो फर्स्ट है कि हेल्थ आईडी सिस्टम, जिससे नागरिकों को हेल्थ आईडी बनाई जाएगी, यानी कि सभी नागरिकों को एक हेल्थ आईडी जनरेट की जाएगी। जब भी उनकी जो है तबीयत ख़राब होती है या कि जब से वो doctors, जब भी वे doctors से मिलते हैं तो वे जो है अपनी आईडी और पासवर्ड डॉक्टर को देकर उसमें जो है अपडेट करवा सकते हैं कि इस टाइम पे हमको ये ऐसा ऐसा रोग हुआ या कि ऐसी बीमारी हुई है। तो डीजी डॉक्टर, डीजी डॉक्टर जो है यह जिसमें कि सभी डॉक्टर को एक यूनिक आईडी होगी और सभी जानकारियाँ दी जाएंगी। मतलब कि डॉक्टर जो है उस card की आईडी पे लॉगिन करने से पहले डॉक्टर जो है अपनी आईडी दर्ज करेगा, तब वह डाटा को एडिट कर पाएगा, यानी डॉक्टर को भी एक आईडी जो है जनरेट की जाएगी। तो आइए देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है कि हेल्थ फैसिलिटी रजिस्ट्री। तो इसके तहत जो है जिसमें कि सभी हॉस्पिटल, क्लिनिक और लैब्स जुड़े होंगे, सभी यूनिक आईडी प्राप्त कर सकेंगे। यानी कि जो हॉस्पिटल होंगे उनकी एक आईडी होगी, उसी आईडी को जो है डॉक्टर जो है यूज़ करेंगे और डाटा को अपडेट करने के लिए। क्लिनिक लैब्स जो हैं प्राइवेट होंगे उनकी भी जो है आईडी बनेगी। सब, सभी जो है गवर्नमेंट और नॉन गवर्नमेंट सभी जो है हॉस्पिटल और क्लिनिक की आईडी जो है जनरेट की जाएगी। साथ ही अपनी जानकारी अपडेट कर सकेंगे ये हॉस्पिटल और क्लिनिक की। यहाँ पे जैसे कि किसी हॉस्पिटल में किसी विशेष रोग की या कि किसी विशेष जो है डॉक्टर की अनुपस्थिति है या नहीं है, उस विशेष रोग की दवा होती है कि नहीं होती, ये सब जानकारी जो है वहाँ पे अपडेट हो सकेगी। पर्सनल हेल्थ रिकॉर्ड, जहाँ पर लोग अपनी स्वास्थ्य संबंधी जानकारी अपडेट कर सकेंगे। PM modi helth ID के अंतर्गत कुछ और भी मुख्य चीज़ें हैं जिन्हें आइए देखते हैं। तो फर्स्ट आता है, इस card के अंदर लोगों को स्वास्थ्य संबंधी जानकारी जैसे कि blood group, report, doctor prescription जो है, दवाइयों की जानकारी आदि जो है स्टोर रहेगी। यानी कि जो डॉक्टर होंगे वे आपके इस card में जो है आपके स्वास्थ्य संबंधी जानकारी, कुछ जैसे जनरल सी जानकारी है, ब्लड ग्रुप और आप जो है किस किस हॉस्पिटल में जो है डिस्चार्ज हुए हैं और आपने दवाएं क्या-क्या ली हैं, ये सब जो है, और आपके वो चेकअप करने वाले डॉक्टर का नाम, ये सब कुछ जानकारी उस card के आईडी में सेव होगी। और बेसिकली जो ये आईडी होने वाली है, जैसा कि हमने ऊपर बताया, ये 14 डिजिट की आईडी होगी, यानी card पे आपके 14 डिजिट की आईडी दर्ज होगी। इस card का एक यूनिक क्यूआर कोड भी होगा। जैसे कि आप लोग देखते हैं कि हम लोग ऑनलाइन परचेजिंग में क्यूआर कोड का इस्तेमाल करते हैं, तो उसी प्रकार से इस card पर 14 डिजिट नंबर तो होगा ही, उसके साथ एक क्यूआर कोड भी होगा।
देश के लोगों के अलावा सभी doctors, सरकारी और गैर सरकारी हॉस्पिटल्स, क्लिनिक, डिस्पेंसरी आदि सबको जोड़ा जाएगा। यानी कि जो इस card का जो सर्वर होगा उस पर सभी doctors, सरकारी और गैर सरकारी हॉस्पिटल, क्लिनिक, डिस्पेंसरी सभी की जानकारी जो है वहाँ पे स्टोर रहेगी। बिना यूज़र की जानकारी के डिटेल्स आप कोई भी जो है किसी भी card की डिटेल नहीं देख सकते, क्योंकि उसके पास जो है पासवर्ड ओटीपी होना चाहिए।